तो सबसे पहले हम बात करते हैं what is the African Union, the latest member of G twenty. G twenty में जैसा आप सबको पता है कि 19 नेशन हैं, 19 नेशंस हैं और एक यूनियन था जिसका नाम है यूरोपियन यूनियन। अभी अगर हम आज के समय में बात करें तो G20, G twenty one कह सकते हैं उसको हम, क्योंकि 19 नेशन है, एक यूरोपियन यूनियन है और एक नया African Union भी इसमें मेंबर बन चुका है। तो इसी African Union के बारे में हम बात करने वाले हैं। देखिए African Union क्या है? African Union 55 मेंबर स्टेट्स का एक ग्रुप है। ये ग्रुप जो है इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें टोटल 55 मेंबर स्टेट्स हैं। जितने भी मेंबर स्टेट्स हैं सब के सब अफ्रीका से बिलोंग करते हैं और 9 जुलाई 2002 को इस ग्रुप को बनाया गया था। इस ग्रुप के पहले भी एक संस्था थी जिसका नाम था organisation of African unity, OAU। OAU जो है वो इसकी प्रेडेसेसर संस्था है और ये 1963 में बनी थी। अभी African Union का सेक्रेटरिएट कहाँ है? तो आदिस अबाबा में है। और ये जो ग्रुप है African Union है, ये पूरे वर्ल्ड का, अगर हम जीडीपी की बात करें तो 3 ट्रिलियन जीडीपी है इनकी। इसके अलावा 1.4 बिलियन पीपल यहाँ रहते हैं इस यूनियन में, ये जो 55 देश हैं इनको मिला के अगर हम बात करें। बात करते हैं सबसे पहले कि African Union को क्यों बनाया गया था। तो आपको बताया कि African Union से पहले एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था जिसका नाम था OAU, organisation of African unity. इसको बनाने के पीछे जो कारण था वो सबसे पहला कारण ये था कि African Union के जो देश थे इन लोगों को इसने इंडिपेंडेंस प्राप्त करने में बहुत मदद की। यूरोप की कॉलोनीज हुई कर, हुआ करती थी अफ्रीका के बहुत सारे देश, और वहाँ इंडिपेंडेंस के लिए OAU ने इनको हेल्प की थी। पहली चीज़ तो ये है। उसके बाद 1990 के मध्यकाल में ऐसा लगने लगा था कि इसमें कुछ रिफॉर्म करने की ज़रूरत है और वहीं से African Union का कॉन्सेप्ट धीरे-धीरे इवॉल्व हुआ। African Union के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? तो सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि अफ्रीका के जो कंट्रीज़ हैं उनके बीच में सॉलिडेरिटी और यूनिटी को इस्टेब्लिश करना, उनमें एकता की भावना आए इसके लिए काम करना। इस एकता की भावना से क्या होगा? तो इनका दूसरा उद्देश्य जो है वो है सोशियो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन होगा। सामाजिक स्तर पर भी और आर्थिक स्तर पर भी देश एक दूसरे से जुड़ने लगेंगे। दूसरी बात है कि African Union जो है ये multi faceted social economic political problems जो African Union का है उसके बारे में सोचता है और उस पूरे रीजन में स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने का काम करता है। बात करते हैं कि इसके अब तक अचीवमेंट्स क्या रहे हैं। तो इसका अचीवमेंट यह है कि African Union के बहुत सारे पीस कीपिंग मिशंस ने जो अक्रॉस अफ्रीका बहुत सारी कंट्रीज़ हैं उनमें स्टेबिलिटी लाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। खास तौर पे अगर हम बात करें तो कुछ देश हैं जैसे बुरुंडी हो गया, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक हो गया, कोमोरोस हो गया, डाफूर हो गया, सोमालिया हो गया, माली हो गया, साउथ सूडान, सूडान हो गया। यहाँ पर जो एक अनरेस्ट रहता है उस अनरेस्ट से बाहर निकालने का काम ये करता है। ये खास बात है इसकी।